तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं लॉ की। जी हाँ, जितने भी कैंडिडेट्स हैं और महाराष्ट्र से बिलोंग कर रहे हैं या चाह रहे हैं लॉ के लिए, हम महाराष्ट्र के एनएलयूज ले लें, जिसमें मुंबई, नागपुर और औरंगाबाद के कैंपसेस शुमार हैं। अब उसके लिए थोड़ी सी तैयारी करनी पड़ेगी अच्छी खासी, क्योंकि हमें CLAT में अच्छे मार्क्स लेके आना, उसके बाद हमें ये कैंपसेस मिल सकते हैं। लेकिन हम जो बात इन videos में कर रहे हैं वो एक एक एनएलयूज पे डिस्कस कर रहे हैं, ताकि आप ओवरव्यू देख सकें, समझ सकें कि वो पर्टिकुलर टारगेटेड एनएलयू जो आप टारगेट करना चाह रहे हैं कैसा है, आपके लिए अच्छा होगा या नहीं होगा। इसके अलावा एक ऑप्शन भी मैंने प्रोवाइड किया है नीचे Profile Analysis Form का, जिसके माध्यम से अपनी प्रोफाइल पे बेस्ट आप जान सकते हैं, तो उसको फिल करना नहीं भूलें। अभी हम जो आज बात करेंगे वो MNLU Aurangabad की बात करें, यानी Maharashtra National Law University Aurangabad. देखो यार, औरंगाबाद जो कैंपस है ये बाद में स्टैब्लिश हुआ है, लेकिन महाराष्ट्र के ये तीनों कैंपसेस जो है वो महाराष्ट्र ने एक्ट बनाया है, महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने 2014 में, और उसके बेसिस पे ये कैंपसेस स्टैब्लिश्ड हुए हैं। अभी हम औरंगाबाद के कैंपस की बात करें तो ये 2017 में स्टैब्लिश्ड हुआ था, लेकिन सेम एक्ट था वो जो बनाया गया था महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा, और ये छत्रपति संभाजी नगर औरंगाबाद में स्टैब्लिश्ड है, लोकेटेड है, और ये बहुत सारे UG PG courses, public policy making में, मैनेजमेंट में ये कोर्सेज ऑफर कर रहा है बच्चों को। अलाइट्स में हमने देख ही लिया है कि भाई 50 एकड़ का इनका लश ग्रीन कैंपस ऐसा ये क्लेम कर रहे हैं, लेकिन यार ठीक है, हो सकता है अच्छी चीज़ है। और इनका काम ये है कि भैया legal education में कुछ शुमार कर पाए, बच्चों को अच्छा खासा नाम दिला पाए, और अपने आप में क्या करना है, इनको प्रोफेशनल्स को बिल्ड करना है, एथिकल, एथिकली ऑब्वियस सी बात है, ऐसे कैंडिडेट्स को ये क्या करना चाह रहे हैं, ग्रूम करना चाहते हैं। रैंकिंग की अगर बात करें तो भाई ऐसी कोई रैंकिंग है नहीं, है ना। तीनों कैंपसेस के लिए वही आउटलुक वगैरह ने जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस है उन्होंने रैंकिंग दे के रखी हुई है, और वो 30 के करीब 2021 की थी, ठीक है, इसलिए मैंने उस पर ज़्यादा फोकस किया नहीं। कोर्स और फीस स्ट्रक्चर में हम बात करें, BA LLB या B Com LLB, ये इंटीग्रेटेड प्रोग्राम्स हैं 5 ईयर के, जी हाँ, जो कि यूजी कोर्सेज कहलाते हैं। मिनिमम ट्वेल्थ क्लास में 45% मार्क्स आपको लेके आने पड़ते हैं, और ये एक बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया CLAT के लिए है, और उसमें हमें अच्छे मार्क्स लेके आना है, तब जाके हमको यहाँ एडमिशन मिल सकता है। इसके फीस स्ट्रक्चर की बात कर ले तो 5 साल का लगभग 5 लैक्स के अराउंड या 5.25 समथिंग क्राइटेरिया, 1.25, आ, एक साल की फीस है लगभग। एक बार प्लीज़ क्रॉस वेरीफाई ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपको हाँ आइडिया हो जाए। ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको मिल जाने वाली है। एलएलएम ये स्पेशलाइजेशंस पे डिपेंड करता है, ये पीजी प्रोग्राम है जिसमें आपको यूजी में 50% मार्क्स मिनिमम लाने हैं, फिर आप CLAT देंगे, CLAT में अच्छे मार्क्स लेके आएंगे, अच्छी रैंकिंग पे आपको यहाँ एलएलएम करने का मौका मिलेगा। और 1 से 2 साल के ये स्पेशलाइजेशन टू स्पेशलाइजेशन डिपेंड करते हैं क्या कैसे है ना। एक सवा लाख तक के पैकेजेस, मतलब बोल सकते हैं स्पेशलाइजेशन टू स्पेशलाइजेशन वेरी करेंगे। ये कोर्सेज की फ़ी है यहाँ पर।
पीएचडी के ऑप्शन भी हैं यूजीसी नेट के माध्यम से। जब आप पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं तो एग्जामिनेशन होता है यूजीसी नेट का, उसको देंगे, अच्छे मार्क्स लेके आएंगे, तब जाके एडमिशन यहाँ पीएचडी में होगा। अब पीएचडी डिपेंड करता है कि आपको कितना टाइम लग रहा है, तीन से पाँच साल तक का समय भी लग सकता है। दूसरा एक ऑप्शन है आपके पास इंटीग्रेटेड एमफिल और पीएचडी प्रोग्राम का। एमफिल मतलब समझ रहे हैं, एलएलएम टाइप का ही वही है, एमफिल और पीएचडी, मास्टर ऑफ फिलोसफी और हाँ डॉक्टरेट ऑफ फिलोसफी इसको बोलते हैं। इंटीग्रेटेड तीन से पाँच साल, पाँच से सात साल, डिपेंड करता है कितना समय लग रहा है। हाँ, आपका जो आ, बोलते हैं जो थीसिस होगा, थीसिस सबमिशन में थोड़ा सा टाइम लग जाता है उसमें, क्योंकि आपको भाई ऑब्वियसली बात है इतनी मेहनत उसमें करनी है, बहुत सारी आ, देखनी है रिसोर्सेस, रेफरेंस बुक वगैरह, और फिर उसको पूरा थीसिस कंप्लीट करने में टाइम लग जाता है। सो पाँच से सात साल का यहाँ पे ये कोर्स, इंटीग्रेटेड कोर्स भी कंडक्ट ये करवा रहे हैं। इसकी फ़ीस स्ट्रक्चर अलग अलग है, ढाई तीन लाख करीब जो है वो बताया हुआ है। तो एक बार चेक ज़रूर करना है ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स। हाँ, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि भाई आप इतना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं, साथ ही साथ पैसा भी इन्वेस्ट कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि ग्रूम हो, ऑब्वियसली बात है हमारा करियर जो है वो बूस्ट हो, फ्यूचर में अपॉर्चुनिटीज़ बढ़े, तो हर व्यक्ति यही चाहता है। तो आप गलत तो कुछ सोच नहीं रहे हो, लेकिन यहाँ जो औरंगाबाद कैंपस है ये मतलब प्लेसमेंट तो प्रोवाइड करा रहा है, मुश्किल से पाँच छः लाख का ऑन एन एवरेज प्लेसमेंट है इनका, लेकिन जो परसेंटेज प्लेसमेंट है ना वो कम है। यानी कि मान के चलिए आप बच्चे पचास साठ जो है वो कैंपस के लिए सिलेक्टेड है, सिलेक्टेड इन द सेंस कि जो हाँ बच्चे कैंपस के लिए एलिजिबल हैं और उनमें से दस बारह बच्चे ही प्लेस्ड हो पा रहे हैं। सो यहाँ ये परसेंटेज प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स थोड़े से इन्हें ग्रूम करने चाहिए और करेंगे धीरे धीरे। अभी ज़्यादा इनको एक्सपीरियंस हुआ नहीं, पाँच सात साल का ही एक्सपीरियंस है, दो तीन बैच ही अभी निकले हुए हैं ऐसे, तो टाइम लगता है इसको, क्योंकि आपको हाँ कोलैबोरेशंस वगैरह भी कर रहे हैं, सारी चीज़ें तो काम कर रहे हैं उस पर। ये एम एन एल यू औरंगाबाद का कैंपस, फैसिलिटीज़ तो हैं वही सारी, क्योंकि लॉ के कोर्सेज है, मूट कोर्ट हो गया, आपके रिसोर्सेज के लिए लाइब्रेरी भी है, और साथ ही साथ हॉस्टल फैसिलिटीज़, जिम्नेशियम, कैफेटेरिया वगैरह, ये सारी बेसिक फैसिलिटीज़ जो बच्चे को ग्रूम करने के लिए ज़रूरी है, ये सारी चीज़ें यहाँ अवेलेबल आपको होने वाली है, ये अब मिल जाती है। तो अगर इसको टारगेट आप कर रहे हैं तो ये पूरी जानकारी जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स पे है वो हमने आपको प्रोवाइड करा दी। इसके अलावा अपने लिए बेस्ट आप जानना चाह रहे हैं, आपकी प्रोफाइल पे क्या बेस्ट होगा, सो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म भी मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसको फिल करके जानकारी आप ले सकते हैं। तो मिलेंगे अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel. And do not forget to like, share and subscribe.